Himachal Pradesh के पौंग डैम व गोविंद सागर झील में हर साल आने वाले विदेशी पक्षियों को संरक्षण देने के साथ ही मछली उत्पादन को बढ़ाने के मद्देनजर बिलासपुर में एकत्रित प्रबंधन योजना के तहत स्टेक होल्डर बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें वन विभाग के अधिकारी, मत्स्य निदेशालय के अधिकारी, टाउन एवं एंट्री प्लानिंग के अधिकारी सहित वेटलैंड इंटरनेशनल साउथ एशिया के टेक्निकल अफसर भी मौजूद रहे। वहीं इस बैठक का मुख्य उद्देश्य जैविक विविधता के चलते गोविंद सागर झील में लगातार घट रही विदेशी पक्षियों की संख्या पर चर्चा करना है, ताकि मंगोलिया, रशिया व साइबेरिया सहित विदेशों से आने वाले पक्षी गोविंद सागर झील के बजाय पौंग डैम या अन्य जलाशयों का क्यों रुख कर रहे हैं और इन कमियों को दूर कर इन पक्षियों का रुख गोविंद की तरफ करना है। इसके साथ ही गोविंद सागर झील में लगातार घट रही मछली उत्पादन को भी बढ़ाने को लेकर बैठक में चर्चा की गई है। इस बात की जानकारी देते हुए डीएफओ बिलासपुर अवनी भूषण राय का कहना है कि आने वाले समय में इस झील को वेटलैंड की तरह विकसित करने और वहीं गोविंद सागर झील में आने वाले विदेशी पक्षियों को संरक्षण देना बैठक का मुख्य उद्देश्य है और विभिन्न स्टेक होल्डर से चर्चा करने के बाद एकत्रित प्रबंधन योजना बनाई जाएगी, जिसे वन विभाग फॉलो करेगा।
यहाँ पे हम लोग himachal में conservation and wise use of five wetlands in three Himalayan states, जिसके अंतर्गत himachal में पौंग डैम और गोविंद सागर आते हैं, इनका कंजर्वेशन एंड वाइज यूज कर रहे हैं along the Central Asian flyway. और uh, हमारा एंड रिजल्ट है कि इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट प्लान बनाना, जिसके लिए हम डेटाबेस और इन्वेंटरी क्रिएट कर रहे हैं अलग अलग वेटलैंड फीचर्स का, एनिमल्स का, प्लांट्स का, और uh, उसके तहत ट्रेंड एनालिसिस करेंगे एंड फाइनली हम लोग निकालेंगे इसका integrated management plan.
Sir purpose क्या है इस प्रोजेक्ट का सर, क्या काम कर रहे हैं?
इसका यही पर्पस है कि सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में जो पंछियाँ आती है सेंट्रल एशिया के रीजन से इस रीजन में, तो इसके अंतर्गत जो वेटलैंड्स आते हैं जैसे कि himachal में आते हैं पौंग डैम और गोविंद सागर, यहाँ के पंछियों को संरक्षण करना और संरक्षण करने के लिए जो मैनेजमेंट प्लान हम लोग सबमिट करेंगे जो कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फॉलो करेगा, आ, यही प्रपोज करना हमारा काम है।
सर गोविंद सागर झील पे पहली बार एक बनाया जा रहा है, आप बोल रहे हैं, वो बताएंगे थोड़ा?
हाँ जी, तो गोविंद सागर के लिए ये पहला इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट प्लान होगा। जैसे कि पौंग के लिए है वो अपडेट हो रहा है, लेकिन गोविंद सागर के लिए पहला है।
सर किस तरह का प्लान बनाया जा रहा है गोविंद सागर झील?
इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट प्लान होता है वेटलैंड्स के लिए, जो कि वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस होता है, वैसे ही अभी गोविंद सागर के लिए बन रहा है। जैसे कि डीएफओ सर ने कहा कि इसके बाद उन्हें इसे वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस यानी कि रामसर का तकमा देना है, तो इन सब चीज़ों के लिए एक इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट प्लान होना बहुत ज़रूरी है।
सर कौन से पक्षी यहाँ पर गोविंद सागर झील में?
यहाँ पे फ्लैगशिप स्पीसीज जैसे बार हेडेड गीज है और भी बहुत सारे सेंट्रल एशियन फ्लाईवे के सारे एस एस एफ स्पीसीज आते हैं।
इसमें हमने जैसा कि पिछले कई सालों से हमें ये ज्ञात है कि जैविक विविधता जो बायोडाइवर्सिटी है, ये as compare to Pong dam झील गोविंद सागर झील में काफ़ी कम स्तर पर है। तो हमने यहाँ पर ये बैठक बुलाई है ताकि क्या समस्याएँ आ रही हैं, इन समस्याओं का समाधान हो। जैसे जो पौंग डैम में विंटर में माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं, जो साइबेरिया, रशिया, मंगोलिया वगैरह से जो बर्ड्स आते हैं, वैसे बर्ड्स काफ़ी स्तर पर पहले गोविंद सागर में भी आया करते थे, बट पिछले कई सालों से ये कम हो गया है। इवन दो कि अभी भी आते हैं बट उतनी तादाद में नहीं आते हैं जितना कि पौंग डैम में है। तो इस बायोडाइवर्सिटी जैविक विविधता को रिवाइव करने के लिए ये मीटिंग आयोजित की गई थी और यह आगे चलकर गोविंद सागर झील को हो सकता है एक वेटलैंड या इवन रामसार साइट के रूप में इसको देखा जा सकता है।
बिलासपुर से मुकेश गौतम की रिपोर्ट।